नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत सारे ऐसे प्रश्नों का संग्रह करके लाऊंगा जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आज हम Haldighati नामक पाठ के कुछ ऐसे परीक्षा उपयोगी प्रश्न लेकर के आए हैं जिन्हें हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के नाम से जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा और आप लोगों को इन प्रश्नों के उत्तर स्वयं देना है। मैं केवल आपको प्रश्न बतलाऊंगा और आपके प्रश्नों का बाद में जांच करूंगा, तो आप लोगों को इसके आंसर देना है। इसलिए वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट सेक्शन में उनके जवाब जरूर दीजिएगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार हुए। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्कृष्ट और उत्तम अंक लाने में आपकी मदद भी करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, संपर्क जरूर करना है। संपर्क सूत्र क्या रहेगा, जिस वीडियो से आप मुझे देख पा रहे हैं उसी के नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो E-Notes और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, आज की हमारी जो क्लास रहेगी आज उस पर चर्चा करेंगे हम। क्लास रहेगी कक्षा बारहवीं संस्कृत केंद्रित भास्वती द्वितीय भाग Haldighati, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखना। आगे चलें, महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है तो इसमें सबसे पहले हमारे वही प्रश्न होते हैं जो केवल और केवल वन वर्ड होते हैं, अर्थात एक पदेन उत्तर, एक पद के द्वारा हमें प्रश्नों के आंसर देने होते हैं। आप यहाँ देख भी रहे होंगे, यहाँ लिखा हुआ है एक पदेन उत्तरत। पहला प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, लिखा हुआ है आर्य भूमि कह मूर्तिमता समाना। आर्य भूमि, आर्यों की भूमि, आर्य भूमि, आर्यों की भूमि, क्योंकि भारत देश को आर्यावर्त के नाम से भी जाना जाता है, भारत भूमि को जम्बूद्वीप के नाम से भी जाना जाता है, भारत भूमि को अखंड मानधाता की नगरी भी माना जाता है, भारत भूमि को भरत खंडे के नाम से भी जाना जाता है, सिद्ध तपस्व मुनियों की भूमि भी माना जाता है और भारत को सोने की चिड़िया भी कहा जाता है, स्वर्ण भूमि। तो ध्यान रखें, इसीलिए यहां पर आया है आर्य भूमि। आर्य भूमि का मूर्तिमतः समाना, आर्य भूमि को किस मूर्ति के समान माना गया है? तो आंसर आपका क्या होगा कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर दीजिएगा और यहां से आपको मैच करना है। आर्य भूमि हमारी जो है वह स्वाधीनता के समान मूर्ति है। स्वाधीनता का मतलब अपने अधीन, मूर्तिमता, मूर्तिमती समाना। दूसरा प्रश्न दिया हुआ है का नहीं आटीकते, का नहीं आटीकते, कौन नहीं शोभायमान प्रतीत होता है, कौन नहीं, अ नहीं, तो सम उपमा, सम उपमा के समान वह प्रतीत नहीं होता। आटीकते, आटी कृति। फिर इसके बाद सुसोची का यु आसीत, सुशोभित किसके समान होता है? हमारे जो हल्दी घाटी की हमारी भूमि है वह स्वर्णमयी कांचनमयी भूमि जो पीत वर्ण की है वह किस प्रकार से शोभायमान होती है? मानो ऐसा लगता है कि वह साड़ी के समान, साड़ी के समान है, इसलिए साटी एव अर्थात साटीव आसीत, साड़ी के समान प्रतीत होती थी। कौन? हल्दी घाटी की भूमि। अगला प्रश्न आप देख रहे हैं, लिखा हुआ है आर्य भूमि कह जयति, आर्य भूमि में किसकी जय हो? आर्य भूमि में किसकी जय हो? तो हल्दी घाटी की जय हो, जय हो, जय हो, हल्दी घाटी की जय हो। आर्य भूमि इस भारत की पवित्र भूमि जिसे देवताओं की भूमि भी कहा जाता है, उसमें हल्दी घाटी की जय हो। आर्य भूमि कह जयति, आर्य भूमि हल्दी घाटी जयति। अगला प्रश्न दिया हुआ है साटीव सा, साटीव सा जयति, अस्मिन वाक्ये सा इति सर्वनाम पदम कस्यै प्रयुक्तम। साटीव एव, सा माने वह और जयति माने जय हो, साटीव माने साड़ी के समान, साड़ी के समान उस साड़ी के समान उसकी जय हो। अस्मिन वाक्ये सह इति सर्वनाम पदम कस्यै प्रयुक्तम, किसके लिए प्रयोग किया गया है सा? तो ध्यान रखें यहां पर किसकी उपमा किससे दी गई है। हल्दी घाटी की बात चल रही है, पूरे पाठ में हल्दी घाटी का वर्णन किया गया है, तो यहां पर भी किसकी जय की बात कर रहे हैं? हल्दी घाटी। अब यहां हल्दी घाटी की जगह हल्दी घाटी क्यों हो गया है ये सोचने वाला आपके लिए यहां कस्यै लिखा हुआ है, किसके लिए? का काम कया कस्यै, चतुर्थी विभक्ति का एक वचन है, इसलिए हल्दी घाटी पद में भी चतुर्थी विभक्ति का एक वचन रूप यहां लगा दिया गया, ध्यान रखना। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद अगला प्रश्न दिया हुआ है निर्जन वने कुरकी कुररी रोदनम कीदृशम आसीत। इस निर्जन वन में कुररी रोदनम अर्थात जो यहाँ की हल्दी घाटी की जो भूमि थी वह किस प्रकार से कि रोती हुई प्रतीत होती थी, किस प्रकार से? मातेव, माता के समान, ऐसा लग रहा था कि माँ रो रही है, तो मातेव माता एव बराबर मातेव गुण संधि हो गई, मातेव कीदृशम आसीत, ठीक, तो कुररी रोदनम मातेव आसीत, माता के समान। पुत्रः इति पदस्य अत्र किम पर्याय पदम प्रयुक्तम। पुत्रः मतलब पुत्र न, तो पुत्र के लिए यहाँ पर ये पुत्र शब्द जो पद है इस पद के लिए यहाँ पर कौन सा पर्याय पद प्रयोग किया गया है? तो यहाँ तनय शब्द भी प्रयोग आया हुआ है, तनय शब्द पुत्र के लिए है, ध्यान रखना। और सुतः माने भी पुत्र होता है, सुतः तो उसका पुत्र होता है, लेकिन यहां पर कौन सा शब्द प्रयोग किया गया है? तनय।
तनय शब्द यहाँ पुत्र के भावार्थ के रूप में, पुत्र के अर्थ के लिए यहाँ प्रयोग किया गया है। आप लोग इसमें कमेंट सेक्शन में क्या दे रहे हैं, जल्दी से जल्दी आप लोग आंसर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाएं। हल्दी घाटी का जो हमारा पाठ चल रहा है, इसके महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में ये मान के चलिए कि 200% आने की संभावना रहती है, और ये पाठ हमारा इतना महत्वपूर्ण है कि परीक्षा में निश्चित तौर पर इसके क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो ध्यान रखना। आगे हमारा प्रश्न रहेगा कि किम नाम मधुरम मधुरम कुणंतम विलसति, कौन सा ऐसा नाम है, क्या नाम है जो मधुरम मधुरम, मधुर मधुर, क्या है, मधुर मधुर धुन में क्या हो रहा है, कुणंतम विलसंती, वहां पर सुनाई दे रहा है। तो एक नाम राम नाम की धुन जो ऊपर सुसुका मतलब तोतों के द्वारा सुनाई दे रहा था, ध्यान रखना। तो श्री राम का मधुर मधुर किम नाम, श्री राम नाम मधुरम मधुरम कुणंतः विलसंती। अगला प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, लिखा हुआ है कि कया फलानी विमलानी संचम समचंच सम समंचयंतः विलसंती। कया फलानी किस कौन किसके द्वारा फल विमलानी विमल के समान विमलानी समचयंतम अयंता विलसंती, तो चंचुआ चोंच के द्वारा, किसके द्वारा, चोंच के द्वारा या चोंच से फलों को क्या कर रहे थे, खा रहे थे चोंच के द्वारा। चोंच ही से तो फल खाएंगे, पक्षी किससे खाते हैं, अपने मुख से। तो कैन खमा खमा आहसंता विलसंती, कैन माने किसके द्वारा, और खमा माने होता है आकाश या बादल, और आहसंतम माने हंस रहे थे, और विलसंती माने वहां पर विलसंती में भी हमारा क्या है, विल उपसर्ग है, संति अस्ति स्ता संति विलसंती पूरा पद बनेगा, विलसति विलसतः विलसंती, मतलब प्रतीत हो रहा था। क्या वहां पर जो ऐसा लग रहा था कि आकाश मार्ग में कोई उपहास कर रहा हो, किसके द्वारा, तो यहां पर हो नीले पक्ष निवाहन, नीले पंखों के द्वारा, अर्थात नीले पक्षियों के द्वारा। विमलानि फलानि अनयोः पादयोः पदयोः विशेषण पदम किम, विमलानि फलानि, इनमें से विशेषण पद क्या है। पहली बात तो ये मालूम होना चाहिए कि विशेषण है क्या, तब तो हम किसी चीज के बारे में बता पाएंगे ना। विशेष और विशेषण में अंतर क्या होता है, जब किसी चीज की विशेषता बतलाई जाती है तो जिसकी विशेषता बतलाई जाए वो विशेष होता है, और जो विशेषता में उसके शब्द कहे जाए वो उसके विशेषण होते हैं। जैसे मान के चलिए कि मैंने कह दिया है कि मर्यादा, मर्यादा पुरुषोत्तम, मर्यादा पुरुषोत्तम राम। ठीक, तो यहाँ राम आपका विशेष है और मर्यादा पुरुषोत्तम उनकी क्या है, उससे उनको संबोधित किया गया है, इसलिए ये उनका विशेषण है। ध्यान रखना। इसी प्रकार से आपका यहाँ लिखा विमलानी फलानी, फल कैसे हैं, विमल है, तो विमलानी इति विशेषण पदम अस्ति। फल कैसे हैं, विमल है। सा ऐसा स्थली कीदृशम चक्र क्रमाणाम, चक्र क्रमाणाम सा ऐसा, वह यही, यह वही, यह वही स्थली किस प्रकार की, किस प्रकार से या किसके द्वारा क्या है, पद चिन्हों से टंकित की गई है। तो किसके द्वारा, किस कीदृशम, तो यहाँ चकित चेतक चक्र क्रमाणकम, चकित चेतक अर्थात चेतक घोड़ों, चेतक के द्वारा, उसके द्वारा क्या की गई है, यह रौंदी गई धरती है। कौन, Haldighati. अगला प्रश्न हमारा दिया हुआ है, लिखा है कि कुटिल कुंतः केसाम सहसा स्थली। कुटिल कुंतः का मतलब देखिए, कुंतः माने होता है भाला और कुटिल माने होता है टेढ़ा या वक्र हम कह सकते हैं। वक्र कुंता टेढ़े भाले के समान, ठीक है ना। केसाम माने किसकी, सा ऐसा माने स्थली है, कौन सी ऐसी स्थली है, तो यहाँ कुटिल कुंतः पराक्रमाणाम, तो पूरा शब्द हो जाएगा कुटिल कुंतः पराक्रमाणाम केसाम पराक्रमाणाम सा ऐसा स्थली, अर्थात कुटिल टेढ़े भाला के द्वारा पराक्रमशाली यह वह, यह वही स्थली है भाला के द्वारा। सा ऐसा स्थली प्रियतमा अपि सुताः केसाम, ठीक, यह वही स्थली है जहां पर प्रियतम अपि, प्रियतम अपि जो सुत है पुत्रों के समान, केसाम अमराणाम, अमर, अमरता को जो प्रदान हो गए, वीरत्व को प्रदान हुए, ऐसे अमर पुत्रों के द्वारा यह सिंचित की गई भूमि है। ना ना पामराणाम भयकारी का, यह नर पामराणाम भयकारी कहा तो Haldighati, ठीक है ना, यह Haldighati उन भयकारी शत्रुओं के द्वारा है, यह वही स्थली है, सा ऐसा स्थली, यह वही स्थली है जहां से शत्रु भय कर डर करके भाग गए थे। फिर लिखा हुआ है प्रियतमा अपि सुतो अमराणाम एतस्य पदस्य संधि विच्छेदम कुरुत, इनकी संधि विच्छेद करना है, तो चलिए इनकी संधि विच्छेद करते हैं। प्रियतमा अपि सुतो सुतोप अमराणाम, तो यहां पर आप करोगे प्रियतमा अलग हो जाएगा, अपि अलग हो जाएगा, आसुतः अलग हो जाएगा, अमराणाम अलग हो जाएगा, ध्यान रखना।
प्रियतमा अपि असुता अमराणाम बन जाएगा कि नहीं? तो यहां पर भी आपका देखिए, यहां पर अपि का आ आपका अवग्रह के रूप में आ जाएगा और यहां पी में या आ जाएगा, तो पा आपका आधा बचेगा। पा कैसा हो जाएगा? आधा। क्यों? क्योंकि यहां पर आपकी अवग वो संधि हो जाएगी अवग्रह की, और यहां आ जाएगी आपकी यण संधि, और यहां पर यहां हो जाएगी विसर्ग संधि, तो ओ बन जाएगा और आ का आपका अवग्रह के रूप में परिवर्तन हो जाएगा। ये आपको अगर और अच्छे तरीके से जानना है तो आप जल्दी से ncert सॉल्यूशंस में जाएंगे या पार्ट के हमारे चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में जाएंगे, तो वहां और आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में मिल जाएगी। मैं केवल यहाँ आपके प्रश्नों को क्या करवा रहा हूँ, हल करवा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ये परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर देते जाइएगा प्रश्न, वीडियो को लाइक करते जाएं, ध्यान रखना। प्रश्न क्रमांक एक, कहा क्वा अस्ते द्य, कहा क्वा अस्ते द्य, ठीक, कहा माने कौन, क्वा अस्ते अद्य, यहां पर कौन कब, देखिए सह प्रतापी तनया क्वा अस्ते अद्य, वह पुत्र जो प्रतापी राजा था वह क्या है, आज भी वहां पर क्या है, दिखाई देता है, सुनाई देता है, लोगों को महसूस होता है। आज भी लोग उसकी वीरता को वहां पर क्या कर देते हैं, याद करते हैं। किसकी? maharana pratap की। कुररी कुत्र रोदसी, कुररी कुररी कुत्र रोदती, कहाँ रोती है वह माता, कहाँ पर? अत्रत्य निर्जन वने कुररी रोदती, इसी निर्जन वन में कुररी रोती है। ठीक, आगे देखें, तनयः कीदृशः आसीत, पुत्र किस प्रकार था, पुत्र किस प्रकार था, पुत्र कौन था? maharana pratap. देखिए तनयः सनयः तनयः सनयः प्रतापी वीराग्रणी अभयम युद्ध करा कलापः आसीत। युद्ध कलाओं में निपुण वो कौन था? वीरों में अग्रणी और अभयकारी, जो डरने वाला नहीं था। मरते दम तक जिसने मुगलों की शरणागति को स्वीकार नहीं किया। कई बार प्रस्ताव भेजा गया, किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। अकबर के द्वारा कई बार मित्रता का प्रस्ताव भेजा गया, लेकिन नहीं, हम किसी की स्वाधीनता पराधीनता को स्वीकार नहीं करेंगे, हम किसी के अधीन नहीं रहेंगे, हम अपने स्वयं के अधीन रहेंगे, इसलिए स्वाधीनता ही स्वीकार करेंगे, हम पराधीन नहीं होंगे। अर्थात भी उनकी मित्रता को नहीं उन्होंने स्वीकारा। अद्यापि यत्र के विलसंति, अद्य माने आज, अपि माने भी, यत्र माने यहाँ, के माने कौन या किसके द्वारा, विलसंति माने यहां पर प्रकाशित होते हैं, सुशोभित होते हैं। अद्यापि यत्र सुसुका संताह विलसंति, यहाँ तोतों के रूप में, आज पक्षियों के रूप में यहाँ आज भी संत लोग मथुर यहाँ क्या है, निवास करते हैं। विलसंति निवास करते हैं, क्यों? क्योंकि उन्हीं तोतों के द्वारा आकाश मार्ग में ऐसा लगता है जैसे श्री राम नाम का गुणगान करते हो। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद अगला प्रश्न दिया हुआ है हमारा, जिसमें लिखा हुआ है प्रश्न निर्माणम कुरुत। क्या दिया हुआ है? प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो पहला प्रश्न दिया हुआ है जिसमें लिखा सुसोची साटीव इव आसीत। जो हमारी साड़ी के समान, जो हमारी वहां की शोभा थी वह कैसी प्रतीत हो रही थी? साड़ी के समान प्रतीत हो रही थी। तो आप इसका प्रश्न बनाएंगे तो साटीव की जगह क्या आप लिख देंगे? साटीव की जगह का हो जाएगा। क्यों? ये स्त्रीवाची है और एक वचन का रूप है, तो यहां पर भी एक वचन का का लग जाएगा। ठीक, चलिए इसके बाद श्री राम नाम मधुरम मधुरम कुणंतः विलसंती। तो श्री राम नाम, तो यहां पर भी आपको किम मधुरम मधु, किम नाम मधुरम मधुरम कुणंतम विलसंती, तो श्री राम तो किम हो जाएगा। आगे चलेंगे, नीलेन पक्ष निवहन खमा हसंतम विलसंती। नीले रंग के द्वारा जिनके पंख हैं, ऐसे उन पंखों के द्वारा आकाश मार्ग में उपहास करते हुए निवास करते हैं सुजुका। ठीक है ना, तो यहां पर हो जाएगा नीलेन पक्ष निवहन, तो केन खमा आहसंतम विलसंती, तृतीया का एक वचन रूप लग जाए। क्या लगेगा? तृतीया विभक्ति का एक वचन यहां रूप लग जाएगा। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद दिया हुआ है नराणाम नर पामराणाम भयकारी सहसा स्थली। तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि ऐसे नर जो पापाचारी थे, अर्थात उनसे यह भय करी, यह ये जो पापाचारी वाले नर थे, पुरुष थे, अर्थात मुगल थे, वह भी यहां से भय कर, मतलब डर करके क्या है, भाग गए थे। ऐसी वह क्या है, सा ऐसा स्थली, यह वही भूमि स्थली है। तो कहा यहां क्या हो जाएगा, का, प्रथमा का एक वचन है तो यहां पर का लग जाएगा, स्त्रीवाची है इसलिए यहां का लगेगा। आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न पर चलेंगे और अगले प्रश्न में दिया हुआ है हमारा प्रश्न क्रमांक पांच, मूर्तिमती Haldighati जयति। मूर्तिमान इस Haldighati की जय हो, मूर्तिमान इस Haldighati की जय हो। तो इसका आंसर भी होगा कीदृशी Haldighati जयति, किस प्रकार की Haldighati की जय हो, मूर्तिमती Haldighati की जय हो। आसुता अपि प्रियतमा स्थली, यह कैसी है, यह आसुता, आसुता मतलब बिना पुत्रों के भी यह प्रियतम है स्थली। तो यहां हो जाएगा कस्मात, कस्मात अपि प्रियतमा स्थली, किससे भी प्रिय है यह स्थली, तो आसुतः अर्थात बिना पुत्रों के भी यह प्रियतम है यह भूमि।
चलिए अगले प्रश्न पर चलेंगे। लिखा हुआ है समास विग्रहम कुरुत, समास विग्रह करना है आपको। चलिए यहां लिखा है अधोलिखित पदानाम समासम विग्रहम कुरुत, नीचे लिखे हुए समासों के विग्रह करो। समासों के क्या करो? विग्रह। सबसे पहला समास दिया है आर्य भूमि, तो आर्याणाम भू आर्य भू तस्याम आर्य भूमि, तत्पुरुष समास हो जाएगा। ठीक, अर्थात यह वो आर्य भूमि है जो आर्याणाम आर्यों की भू अर्थात आर्य भूमि, तो षष्ठी तत्पुरुष। प्रत्यहम प्रत्येकम अहन यहनि प्रतिदिनम अव्ययीभाव समास, और यहां पर प्रतिदिनम, यहां पर दिनम दिनम प्रति भी आप लगा सकते हैं। वीराग्रणी, वीरों में हो जो अग्रणी, तो क्या हो जाएगा? वीरो वीरेशु अग्रणी, वीरों में जो अग्रणी, तो तत्पुरुष समास, यहां तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला दिया हुआ है पंचोपचारम एव, ठीक, तो यहां पर पंचानाम उपचाराणाम समूह संस्कार विधि में यहां द्विगु समास हो जाएगा, और पंचोपचार संस्कार विधि है, इसीलिए पंचोपचार और षोडशोपचार में हमारी पूजन की विधि चलती है, सोलह प्रकार से या पांच प्रकार से। फिर लिखा हुआ है सतधा अस्त्रधारा, ठीक, तो सतधा अस्त्रधारा, तो सतरूपेण अश्रुणाम धारा, सौ प्रकार से या सौ रूपों से अश्रुओं की जो धारा, तो तत्पुरुष समास यहां पर भी आपका हो जाएगा। फिर लिखा हुआ है सिखी सुंदराणाम, सिखी सुंदरा मनोहारिणः मयूरः अर्थात तत्पुरुष समास, ठीक, मनोहारिणः सिखी सुंदराणाम षष्ठी तत्पुरुष समास। फिर दिया हुआ है हर्षांकितौ, हर्षो हर्ष प्रसन्नचित हर्षेण युक्ता हर्षांकिता, तत्पुरुष समास। समुपमा, समुपमा में समान उपमा यस्याः सा ताम बहुव्रीहि समास, समुपमा उसके समान कोई उपमा नहीं है। हरित हीर कम अर्थात ऐसे हीरों से जड़ित, हरितम हीरकम कर्मधारय समास, हीरक कैसे कर्मधारय, ठीक, जहां कर्म की प्रधानता को दर्शा दिया जाए। सुषमा अत्युदारा, सुषमात्युदारा, तो सुषमया अत्युदारा इति तत्पुरुष समास। आगे बढ़े, इसके बाद हम लोग आगे चलेंगे संधि विच्छेद पर। संधि विच्छेद देखिएगा, लिखा हुआ है अधोलिखित पदानाम संधि विच्छेदम कुरुत, नीचे लिखे हुए पदों के संधि विच्छेद को करो। नीचे लिखे हुए जो हमारे पद हैं उनकी संधि विच्छेद करना है। तो सबसे पहले दिया हुआ है आपका साटी, तो साटी प्लस एव, तो साटीव, यहां आपकी दीर्घ संधि होगी। फिर यहां लिखा गया आपका दधाती, दधाती प्लस उससी, तो यहां आपका यण संधि, ततिहि, ततिहि प्लस तरुणाम, तरुणाम, तो यहां आपकी विसर्ग संधि, क्वा यहां लिखेंगे क्वास्ते, ऐसे दो प्रकार से टूट टूटे गए। कैसे? क्वास्ते, क्वास्ते प्लस अद्य, ऐसे भी तोड़ सकते हैं, और क्वा प्लस अस आस्ते, अस्ते अलग अलग कर सकते हैं। पंचोपचारिण, पंचोपचार, यहां हो जाएगा आपका पंच प्लस उपचार, उपचारम प्लस एव, ऐसे इसको तोड़ देंगे। खम प्लस आहसंतम, खम प्लस आहसंतम, खम प्लस आहसंतम, आहसंता, तो यहाँ आपकी ये संधियां ऐसे टूट जाएंगी। ठीक, यहाँ आपकी दीर्घ संधि, यहाँ आपकी यण संधि, यहाँ विसर्ग संधि, यहाँ पूर्व रूप संधि, यहाँ गुण संधि और व्यंजन संधि, यहाँ आपकी दीर्घ संधि। चलिए आगे देखें, साठी प्लस इव, यहाँ पर आपकी ई प्लस देखें, बड़ी ई और छोटी ई दोनों मिलेंगे तो बड़ी ई बनेगा और दीर्घ संधि। ठीक, फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे और आगे दिया हुआ दधाती, तो यहाँ पर भी आपका जो दधाती में ई दिया हुआ है, ई के स्थान पर या हो जाएगा, ई के स्थान पर या, और ये वाला उ आएगा तो इसमें मिल जाएगा और ता आपका आधा हो जाएगा, तो ऐसे जुड़ जाएगा दधा, दधात्युषसी, ऐसे बन जाएगा। यहाँ यण संधि, एको यणाची सूत्र लग के यण संधि। अगला दिया हुआ है हमारा ततिस तरुणाम, तो यहाँ विसर्ग के स्थान पर विसर्जनीय से सा से सी केवल सिर्फ सा हो जाएगा। आपके द्वारा इनमें कौन कौन सी संधि आप मुझे कमेंट सेक्शन में देते जाएं और वीडियो को लाइक करें। यहाँ देखें, मैंने आपको बताया तीन प्रकार से तोड़ सकते हैं, क्वा प्लस आस्ते, यहाँ दीर्घ संधि और यहाँ पूर्व रूप संधि आप लगा सकते हो। ठीक, फिर इसके बाद पंचोपचारम एव, तो पंच प्लस उपचारम प्लस एव, तो यहाँ आपकी गुण संधि बन जाएगी। और गुण संधि का नियम होता है कि आ के बाद अगर उ आता है तो आप ओ में परिवर्तन कर सकते हैं, तो यहाँ आपकी गुण संधि हो जाएगी और यहाँ पर आप सीधे सीधे ई को मिला सकते हैं। खम आस आहसंतम, खम प्लस आहसंतम आ मिल जाएगा, सीधे व्यंजनांत पद हो जाएगा। फिर लिखा हुआ है सतधा अभवत दस्त्रधारा, अभवत अस्त्रधारा, तो यहां पर भी आपकी सतधा प्लस अभवत प्लस अस्त्रधारा, तो यहां दीर्घ संधि, आ आ मिलकर के दीर्घ संधि, यहां आपकी हल संधि, यहां आपकी हल संधि हो जाएगी, इतना ध्यान रखना। ठीक, और इसके अंदर आपको अगर इन संधियों को और डिटेल से देखना है तो आप part one, part two, part three में जाएं और हमारा ncert अभ्यास कार्य जाएं, तो वहां पर भी आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। हर्षांकितो, हर्ष प्लस अंकिता, हर्ष प्लस अंकिता तो बराबर हर्षांकिता, तो यहाँ दीर्घ संधि, यहाँ पर आपको मिल जाएगा आ, और आ, तो दोनों मिलेंगे तो बड़ा आ और दीर्घ संधि बन जाएगी। मैं आपसे क्यों कह रहा हूं कि क्योंकि वहां पर चैप्टर को हम लोगों ने पूरा विश्लेषण के साथ पढ़ा है, तो चैप्टर में ये सारे पद कहीं ना कहीं आए हुए हैं। ठीक, हो सकता है कि ये प्रश्न जो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पढ़ाए जा रहे हैं आपकी एनसी या उसमें अभ्यास कार्य में ncert सॉल्यूशंस में ना हो, ठीक, इसलिए नहीं हो सकते हैं क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बने हुए हैं ये आपके ऐसे प्रश्न बने हैं जो परीक्षाओं में कहीं ना कहीं इस प्रकार से परिवर्तित करके थोड़ा सा उसी के बेस पर उठा करके उसी के समान प्रश्नों को रखना। तो कुछ इसमें परिवर्तित प्रश्न भी हैं, कुछ आपके अभ्यास कार्य के प्रश्न भी हैं, कुछ आपके पाठ से संबंधित प्रश्न भी हैं। इस ऐसे हमारे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। वीक्ष दिया हुआ है, यहाँ पर भी हमारा वीक्ष में ध्यान रखना बी प्लस इक्ष, तो यहाँ पर ईक्ष, तो यहाँ पर भी हमारी कौन सी संधि हो जाएगी, दीर्घ संधि। इसकी छोटी ई और इसकी बड़ी ई दोनों मिलेंगे तो हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगी, दीर्घ संधि बन जाएगी। ध्यान रखना, अगर देख लीजिए यहाँ जैसे छोटी ई है और यहाँ ईक्ष का बड़ी ई, दोनों मिलेंगे तो बड़ी ई बन जाएगी और बड़ी ई बनेगी तो आपका पद हो जाएगा वीक्ष। ठीक है ना, समझ में आया? नहीं आया तो एक बार फिर देखिए, यहां से जब ई निकाल लोगे तो आपके पास केवल वा बचेगा और यहां से आप ईक्ष निकाल लोगे तो आधा छा और या बचेगा। इसकी मात्रा आप इस पे लगाएंगे तो आपकी ई की मात्रा लगेगी और आधा छा और या दोनों को मिलाओगे तो वीक्ष बन जाएगा, दीर्घ संधि यहाँ लग जाएगी। फिर इसके बाद अगला पद दिया हुआ है पूजनम अस्ति, तो पूजनम प्लस अस्ति ये आपका पद हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना, यहाँ आपकी व्यंजन संधि होगी। कौन सी संधि होगी? यहाँ व्यंजन संधि होगी और आप सीधे सीधे आ को इसमें समाहित करेंगे तो ये आपकी हल संधि का योग बना देगा। क्या बना देगा? हल संधि। आ समाहित हो जाएगा माँ में और माँ हो जाएगा पूरा, तो बन जाएगा आपका पूजनम मस्ती। पूजनम अस्ति मतलब यहाँ व्यंजन संधि हल संधि का रूप बनेगा। संस्कृत में हम जिसे हल संधि कहते हैं, हिंदी में उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। संस्कृत में जिसे हम अच संधि कहते हैं, हिंदी में उसे हम स्वर संधि कहते हैं। ध्यान रखना। आगे हम लोग चलेंगे संधियों के बाद अगले हम उस पर चलेंगे क्वेश्चन पर, जिसमें आपका दिया हुआ है मेलनम। क्या दिया हुआ है? मेलनम। और मेलनम में लिखा हुआ है उचित अर्थ है सह मेलनम कुरुत, अर्थात ऐसे अर्थ के साथ हमें इसका मेल करवाना है जो उससे सटीक अर्थ को दे रहा हो। जैसे यहां पर कुछ पद दिए हुए हैं और इधर उनका अर्थ दिया हुआ है, इसीलिए हमें इन शब्दों से इनको मैच करना है कि इनका ये सार्थक अर्थ है या नहीं है, इनका ये उचित अर्थ है या नहीं है। इसीलिए उन्होंने कहा है कि उचित अर्थ है निश्चय मेलनम करो, उचित अर्थ से इनका मिलान करो, इनको मिलाओ। ठीक, एक आपके लिए यहाँ उदाहरण भी दिया गया है, एक यहाँ यथा के रूप में आपको क्या दिया गया है, उदाहरण दिया गया है।
यथा के रूप में मतलब जो यथा लिखा रहता है संस्कृत में आप यहाँ यथा देखते हैं हमेशा, ठीक है ना। हिंदी में आप उदाहरण देखेंगे या हिंदी में आप जैसे लिखा रहता है तो वो देखेंगे, और इंग्लिश में आप देखेंगे तो इंग्लिश में आपका रहता है ऐसे। इसका मतलब क्या होता है? एग्जाम्पल, ठीक है ना। अर्थात उदाहरण के द्वारा आप मार्गदर्शित हो जाइए, फिर उसी के समान आपको यहाँ पर जोड़ना है। जरूरी नहीं है कि आपके यहाँ पर उचित अर्थ का मतलब केवल अर्थ से हो। अर्थ हमेशा सबको ही कहता है कि हिंदी में होता है, तो भावार्थ जरूरी नहीं है कि आपका हिंदी में हो। एक पद का भावार्थ आप संस्कृत में भी दे सकते हैं। तो यहां पर भी उचित सटीक अर्थ को प्रदान करने वाले, जिसका जिससे सटीक संबंध हो, उसी पद से हमें इसका मेल कराना है। आप सोचोगे कि प्राची का मतलब तो पूर्व दिशा होता है, लेकिन यहां पर लिखा हुआ है पूर्व दिशा, हिंदी में लिखा है, ठीक। यहां लिखा हुआ है मंद मंदम, क्या लिखा है? मंद मंदम का मतलब धीरे धीरे होता है, लेकिन यहां तो कहीं धीरे धीरे नहीं लिखा है, ठीक। यहाँ सुंदराणाम, यहाँ सनई सनई, यहाँ ग्रीवायाम, यहाँ चंद्रिका, यहाँ वृक्षाणाम, यहाँ स्पर्शम कुरु, ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है यहाँ। तो ये सारी चीजें होती है ना, तो आपको यहाँ ये देखना है कि इतने पदों पदों में से कोई ऐसा पद है जो धीरे धीरे का अर्थ दे रहा हो। हाँ, तो आपके लिए मैं बता दूं कि मंद मंदम के लिए यहाँ सनय सनय शब्द दिया गया है। सनई सनई मतलब धीरे धीरे से, सनई सनई का मतलब धीरे धीरे। आपके द्वारा कर रहा हूं मैं, मैं अपने तरीके से नहीं देख रहा हूं। अगर मैं देखूं तो एक मिनट में आपके सारे लगा दूं, लेकिन आप परीक्षा में सॉल्व कैसे करते हैं, परीक्षा में हमें कैसे सॉल्व करना है, उन सारी चीजों पर मैं चर्चा करते हुए जा रहा हूं, ठीक है ना। अब उस चर्चा करने का मतलब हमारा क्या होता है, देखिए जब भी हम लोगों को यह देखना होता है कि हमसे कोई चीज नहीं बन रही है, तब हमें उसको छोड़ देना चाहिए। उसी के जो जो पद हमें जोड़ियों में खास तौर से जो बन रहा है, पहले आप उसको मैच करो, उसको आप मिलाएंगे, और जैसे ही आप उसको मिलाओगे तो फिर आपको उससे आगे बढ़ने के लिए उसका रास्ता मिलेगा। आगे का रास्ता जैसे ही मिलता है तो आपके लिए जैसे आपने एक मिलाया फिर आपका एक शब्द कम हो जाएगा, तो और आगे आपको मार्ग मिलता जाएगा। जैसे यहाँ दधाती शब्द दिया हुआ है, हो सकता है कि यहाँ आपको दधाती में नहीं मिल रहा हो कोई पद, जन नहीं जानते, ठीक, हो सकता है आपको याद ना हो। तो फिर स्पृशत लिखा है, स्पृशत शब्द से आप यहाँ ध्यान देंगे कि कोई ऐसा शब्द लिख रहा है कि जो हमें इसमें थोड़ा मैच कर सके। तो आपको मैं बता दूं कि हाँ, थोड़ा सा ये लग रहा है कि स्पर्शम कुरुत, स्पृशत का मतलब होता है स्पर्श करो या टच करो, ठीक। फिर इसके बाद तरुणाम, तो इतना हमको मालूम होना चाहिए, तरुणाम मतलब वृक्षों के लिए बात की जा रही है। तो यहाँ कोई ऐसा दिया हुआ है क्या जो वृक्ष से संबंधित पद हो? तो हाँ, यहाँ पर यह दिया हुआ है वृक्षाणाम, तो आप इससे मिला दो। सुसुका लिखा हुआ है, ठीक, सु सुका, तो सुसुका। अब यहां सु अगर आपको नहीं आ रहा है तो सुख माने तोता होता है, ठीक, तो आप इससे देखें यहां कोई दिया हुआ है क्या ऐसा पद, ठीक। तो ग्रीवायाम माला, और धारणम करोति सुंदरानाम कीरा, सुंदराह कीरा वृक्षाणाम। चलो यहाँ पर थोड़ी देर रुक जाते हैं। बोले भैया यहाँ पर कोई ऐसा नहीं लग रहा, उटपटांग लग रहा है, तो थोड़ी देर बैठ कर लो। ज्योत्सना माना होता है प्रकाश, ठीक, ज्योत्सना माना होता है प्रकाश। तो आप प्रकाश किसके प्रकाश होता है, तो ज्योत्सना चंद्रिका, इसको आप लिख सकते हैं। अब यहाँ लिखा हुआ है कंठहारा, कंठ माने गला, हार माने माला, तो यहाँ पर भी ऐसा कुछ लगाओ, गिरीवा, गिरीवा माने गर्दन या कंठ, और माला मतलब माला, तो आपने इसको मिला दिया। अब आपके पास यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक सुसुका बचा हुआ है, एक दधाती दिया हुआ है। तो चलिए अब यहाँ से देखें, दधाती का मतलब होता है धारणम करोति, और सुसुका के लिए आपका आ गया है सुंदरा की राह, ठीक। तो आपकी सारी सारी चीजें मिल गई हैं। आप इनको सॉल्व करने का यही सबसे अच्छा तरीका आप परीक्षा में अपनाएं तो आपसे गलती कभी नहीं होगी। अगर आपने इसको उल्टा सीधा लगा दिया मतलब गलत हो गया। और बोर्ड परीक्षाओं में आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब इसको मिलाएं, देखिए मंदम मंदम का सनई सनई, दधाती का मतलब धारणम कुरु और धारणम करोति, स्पृशत का मतलब स्पर्शम कुरुत, ठीक, और तरु नाम का वृक्षाणाम, सुसुका का मतलब सुंदर कीरा, ज्योत्सना का मतलब चंद्रिका, और कंठ कंठहार का मतलब गिरीबायाम माला। सारे के सारे आपको मिल गए ना। इस प्रकार से आप इनको सॉल्व जरूर करें और अच्छे से करें, ध्यान रखना। अगले प्रश्न पर हम लोग चलेंगे। लिखा हुआ है श्लोकान अन्वयम। श्लोकान अन्वयम का मतलब होता है श्लोकों के अन्वय। श्लोकों के अन्वय आपको मैंने कई बार बताया है कि जब आप श्लोकों के अन्वयों को ढूंढते हैं तो आपको कैसे करना है। चलिए ठीक है, बोले सर बहुत सारे श्लोक आते हैं, कहाँ तक किसके अन्वयों को याद करें। हाँ बिल्कुल सही बात है, ठीक। बोले हमें इतना बड़ा विद्वान तो बनना नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए ज्ञान आपका काम में आता है, इसीलिए हम लोगों के लिए पढ़ना बहुत जरूरी है। पहली बात तो आप उसको साधारण तरीके से स्थानांतरण करके, अगर आप चाहते हैं कि हमें पदों का स्थानांतरण करके सही भावार्थ पता होना चाहिए, तो आप सीधे सीधे उनको शब्दों को वहां फिल कर सकते हैं। लेकिन अगर नहीं मिलता है तब सब फिर आपको उपाय बताता हूं। उपाय क्या है परीक्षा के लिए, ठीक। तो आपके लिए सबसे पहले तो आपको ये पढ़ना है जो आपका ये दिया हुआ है श्लोक, जिससे आपको ये अन्वय बनाना है। अन्वय बनाने के लिए एक बार इसको रीड करें, फिर इसके बाद मैं बताता हूं कि कैसे आपको करना है। बहुत सारे हमने अगर इसके पहले वाले भी पाठ कराए हैं तो उनमें भी मैंने बताया, फिर यहां बताऊंगा, ध्यान रखें। पहला यहां पर दिया हुआ है, यहां इनका अन्वय के लिए कि प्राची यदा हसति हे प्रिय मंद मंदम वायुर्यदा बहति नंद नजम मरंदम। ध्यान रखना क्या कहा कि प्राची यदा हसति हे प्रिय मंद मंदम वायुर्यदा वहति नंद नजम मरंदम या प्रत्यहं किल तदा मतिमाननीया शोभाम ददात्युषसि कांचन कांचनीयाम, शोभाम ददात्युषसि कांचन कांचनीयाम। अब यहां पर उन्होंने सीधा सीधा देखें तो उन्होंने क्या कहा कि प्रातः काल की वेला में, ऊषा में, बोले हे प्रिय, हे प्रिय, हे प्रेमियों, यदा कदा कभी कभी यहां पर मंद मंद धीरे धीरे क्या होती है, बोले धीरे धीरे मंद मंद वायुर यदा, वायु धीरे धीरे यहां पर नदती, नदती नंद नंदनम अजम, ठीक है ना, नदती माने बहती है, अर्थात धीरे धीरे यहाँ वायु का प्रवाह कभी कभी होता है और वो बहती है। तत् किल तम प्रत्यहम उषसि, और प्रत्येक दिन उषसि उषा काल में, प्रातः काल में, यह जब हम यहाँ जाते हैं, कहाँ, haldighati, haldighati में जब जाते हैं तो वहां की शोभा कांचन कांचनियाम दधाती, ऐसा लगता है कि स्वर्णमयी भूमि ये हमें शोभा प्रदान कर रही है। तो इस प्रकार से आप इसका भावार्थ पहले देख लें तो आपको समझ में। आप देखें हे प्रिय, हे प्रिय जो दिया हुआ है ये संबोधन है तो ये आपका पहले आ गया है, ठीक। आपने यदा शब्द देखा तो यदा शब्द भी आपका यहाँ आ गया है। फिर इसके बाद ब्लैंक हो गया मंद मंदम, तो यहाँ मंद मंदम पद भी आ गया है। हसती, हसती पद भी यहाँ आ गया है। मतलब इस प-, इस जो ऊपर की लाइन है यहाँ से आपने देखा कि ये चार पांच पद आपके ले लिए गए हैं, प्राची रह गया है, तो आप यहाँ प्राची को पूर्व दिशा सीधे आप फिल कर सकते हैं। देखिए सीधे आप यहाँ फिल कर सकते हैं। फिर इसके बाद दिया हुआ है यदा, तो यदा आपने लिया, ठीक, यदा आपका ये भर यहां से उठा लिया। फिर वायु शब्द आपका यहां नहीं है तो नंद नजम सदम, यहां हमारा नंदन अजम शब्द यहां हो गया। फिर इसके बाद मरंदम, तो मरंदम भी आ गया, और वहती, वहती यहां पर आ गया, मतलब वायु पद आ गया है। वायु पद हमारा नहीं हुआ है इसलिए वायु शब्द यहां आ जाएगा। आ गया कि नहीं आ गया? फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, या प्रत्यहम किल तदा, तो तदा किल, तदा किल ये आ गया। मतिमाननीयम, ठीक, मतिमाननीयम। अब देखिए यहां पर मतिमाननीयम नहीं है तो यहां प्रत्यहम, प्रत्यहम देख लो। ऊससी, तो ऊषा, ये ऊससी आ गया, या ये या आ गया, मतलब ऊपर की लाइन में से आपने देखा कि यहां से चार शब्द चले गए, मति माननीय पद हमारा रह गया, रह गया। तो यहां पर आपको क्या भर देना है, मति माननीयम। देखना कितना सरल तरीका मैं बता रहा हूं, आपको परेशान नहीं होना, आपको पूरा अन्वय याद करने की जरूरत नहीं, ऊपर जो लिखा हुआ है उसी से आप परीक्षा में बिल्कुल सॉल्व करके आ जाएंगे। फिर देखिए haldighati, ये केवल जिसका वर्णन कर रहे हैं इसलिए यहां ब्रैकेट में haldighati को मैंने लिख दिया है। फिर देखें कांचन कांचनीयाम, यहां पर देखें कांचन कांचनीयाम आ गया, ब्लैंक आपका दिया हुआ है दधाती, अब यहां दधाती आ गया। अब यहां से आपका पद केवल शोभाम बच रहा है, तो भैया इसमें शोभाम फिल कर दो।
हो गया कि नहीं हो गया? क्या दिक्कत है? ऐसे आपको अन्वय सीखना है और ऐसे आप जब अन्वय सीखोगे तो कहीं से किसी की ताकत नहीं आपका गलत कर दे, पूरे नंबर मिलेंगे। इसके बाद दूसरे नंबर का हमारा श्लोक दिया हुआ है, दूसरे नंबर के श्लोक पर चलेंगे, उसमें भी आपको अन्वय ही करना है जो इसमें दिया हुआ है। चलिए यहां देखें कि वीराग्रणीरभयम युद्ध कला कलापः, वीराग्रणीरभय युद्ध कला कलाप क्वास्तेद्यः सतनयः सनयः प्रतापी अत्र त्रयः निर्जन वने तो यदा कदाचित् माते वरोदिति सखे कुररीनुकाचित। यहां पर भी वही बात कह रहे हैं कि जो वीरों में अग्रणी और अभयकारी, जो युद्धों में कलाओं में निपुण था, ऐसे वीर प्रतापी अपने पुत्र maharana pratap को अत्रतयः निर्जन वने यदाकृत। देखें यहां पर इस निर्जन वन में यदा कदा कदाचित माता के समान माता एव रोदति सखे, यहां माता आज भी रोती है उस पुत्र के लिए जो वीर पराक्रमी maharana pratap यहां से चला गया, उसको आज भी हम याद करते हैं। फिर वही प्रोसेस आप यहां पर करें, ये प्रोसेस जब आप करेंगे तो हा यहां पर दिया हुआ है हाय, दुखित अवस्था में यहां पर बात की जा रही है, इसलिए संबोधन में हा दिया हुआ है। ठीक, अपन हम लोग भी कभी-कभी ये कहते हैं हाय राम, हे राम। बहुत ज्यादा जब थकावट हो जाती है या हम किसी चीज को करते करते परेशान हो जाते हैं या पीड़ा हमें होती है, तब हम ऐसी आह लेते हैं, हा हाय राम, हे राम। सुख में नहीं कहते हैं, दुख में जरूर कहते हैं। इसीलिए तो कहा है कि सुख में दुख में सुमिरन सब करें, सुख में करे न कोई। जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होय। हम लोग करते हैं। यहां पर देखें वीराग्रणी, पहले ही उसमें चलेंगे वीराग्रणी और युद्ध कला कलापह। तो यहां पर एक अभय शब्द छूटा हुआ है, तो आप अभय को यहां फिल कर देंगे। फिर इसके बाद दूसरी हम लाइन में आएंगे, लिखा हुआ है प्रतीपि, तो प्रताप प्रतीपि सह तनय अद्य, ठीक, सह तनय, हा पहले चला गया है, सनय, और यहां देखिए तो यहां तनय सनय, ठीक, तो सनय शब्द यहां आ जाएगा क्योंकि तनय वहां लिखा हुआ है। अद्य क्व आस्ते, तो ये भी हमारा यहां लिखा हुआ है। फिर इसके बाद अथ सखे, तो यहां सखे शब्द हमारा संबोधन में आ गया है, और अत्रतयः, अत्र भी यहां आ गया है। फिर यदा कदाचित, यदा कदाचित आ गया है, और रोदिति भी आ गया है। नो, काचित काचित मातेव मातेव रोदिति, तो रोदिति यहां आ गया। तो निर्जन वने अथ यहां दो पद दिए गए हैं और कुर्री, तो आपको यहां अत्रत्यो निर्जन वने यदा कदाचित, फिर यहां आ जाएगा कि कुर्री रोदिति नु काचित मातेव रोदिति। बिल्कुल बहुत सरल तरीके से जैसे आप देखते जाओगे वैसे ही आपका अन्वय यहां बनता जाएगा, इतना आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, तीसरे नंबर का हमारा यहाँ श्लोक दिया हुआ है, आप ध्यान से इसको पढ़ेंगे और लिखेंगे वो, फिर इसमें हम लोग अन्वय करेंगे कि यत्र प्रताप नृपति प्रकट प्रताप एकापि हंत सतदा अभवदस्त्रधारा युद्धे अधिको समपि शत्रुवधे क्रमेण ज्योत्स्ना तमः सहचरी चपलेति चित्रम चपलेति चित्रम। देखें जरा, यत्र यहां पर वह प्रतापी राजा, वह प्रतापी राजा प्रकट प्रताप जो maharana pratap था, एकापि एक भी हंता बोले यहां बोले एकापि भी सतधा अभवत अस्त्रधार, अगर एक भी आंसू गिरा तो यहां हजारों सैकड़ों रूप में एक आंसू की धाराएं बह गई। युद्धे अधिक कोसम अपि शत्रु वधे, इस युद्ध के में अनेक प्रकार से बोले शत्रुओं का वध हुआ क्रम से, और यहां पर उनका शत्रुओं का वध करते समय ज्योत्सना मतलब चंद्रमा की कांति भी कैसी, बिजली के समान चपला, बिजली के समान सहचरी बनकर के यहाँ maharana pratap के साथ में अपना साथ दे रही थी। अर्थात ऐसा महसूस हो रहा था कि प्रकृति की कांति भी उनके साथ में युद्ध कर रही है। यहां पर भी देखिए हंत शब्द संबोधन के लिए है और अत्र प्रताप नृपते, अत्र यत्र प्रताप नृपते प्रकट प्रतापः एकः अपि हंत यहां पहले दिया है, अस्त्रधारा, अस्त्रधारा तो अभवत तो सतधा कैसे हो जाएगी, सतधा। अधिकोसम, अधिकोसम यहां आ जाएगा तमह तो तम आ जाएगा, और ज्योत्सना तो ज्योत्सना आ जाएगा, अपि तो यहां से अपि भी आ जाएगा, क्रमेण क्रमेण आ जाएगा, चपला चपला आ जाएगा, इति इति आ जाएगा, चित्रम चित्रम आ जाएगा। आपके पास यहाँ युद्धे अधि, युद्ध अभी बचा हुआ है तो युद्धे भी आ गया है। फिर यहाँ पर आपका शत्रु वधे और सहचरी, दो पद यहाँ दिए हुए हैं, तो यहाँ आ जाएगा सहचरी और लास्ट में आ जाएगा शत्रुवधे। आगे देखें, यहां पर समझ में आ गया आपको अन्वय कैसे करना है। ध्यान रखना, अन्वय बहुत सरल होता है और अगर नहीं समझ पाए तो फिर कठिन भी होता है, ठीक है ना। और जिसको समझ में ना आया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा और अपनी वीडियो मित्रों तक जरूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करते जाएं, आगे बढ़ें, ठीक है। ध्यान रखें, आज की क्लास हमारी most important questions की यहीं तक रहेगी। हम लोगों ने यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों का जो संग्रह किया था उसको आज यहाँ पर पूरा कर लिया है। और इन प्रश्नों में से कौन सा ऐसा प्रश्न है जो आप लोगों को ncert सॉल्यूशंस में, मतलब haldighati के पाठ्यक्रम में अलग से देखने को मिला, तो अलग से अगर प्रश्न ऐसे आपको देखने को मिल रहे हैं तो बहुत सारे प्रश्न हम प्रश्नों का संग्रह इस प्रकार से हम लाते रहेंगे। और पूर्ववत जो हमारे गत वर्षों में आए हुए प्रश्न हैं जो परीक्षा में आगे आने की संभावना है, हम ऐसे प्रश्नों का संग्रह लाते रहेंगे। तो आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, मित्रों तक जरूर पहुंचाते रहें। अगर प्लेटफॉर्म पर आप नए हैं तो सबसे पहले आप तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि नए वीडियो की अपडेट जब तक आप तक नहीं पहुंचेगी तब तक आपको पढ़ने में मजा नहीं आएगा। ध्यान रखें, आप किसी भी माध्यम से हो, आप इतने सारे बोर्ड देख रहे होंगे, आप देखिए cbse बोर्ड से हैं, cbse बोर्ड में भी आप हिंदी बोर्ड से हैं, cbse हिंदी मीडियम या cbse इंग्लिश मीडियम, ठीक, दिल्ली बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, यूपी बोर्ड से, एमपी बोर्ड से, राजस्थान बोर्ड से, आप कहीं से भी हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब समझ रहे हैं ना, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता। और ऐसा नहीं है कि केवल और केवल खाना पूर्ति की जा रही हो, क्वालिटी कंटेंट के साथ। ये आप टैग देख रहे हो, इसका मतलब है उच्च गुणवत्ता के साथ योग्य शिक्षकों के निर्देशन में आपको यहां पर अध्यापन का कार्य करवाया जा रहा है। तो आप लोग मस्ती के साथ पढ़िएगा, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं है। आप जिनको ये मालूम नहीं है कि Magnet Brains बिल्कुल निःशुल्क आपके लिए सेवारत है, तो आप उन तक ये खबर जरूर पहुंचाएं, उन तक ये वीडियो शेयर जरूर करें, उन तक एक बार लिंक आप देंगे वो स्वयं पढ़ने का इच्छुक हो जाएगा। तो इसलिए ये भूमिका आपकी भी है, ये हमारा Magnet Brains परिवार है। जब आप लोगों का परिणाम आता है तब बहुत खुशी होती है। तो ध्यान रखिएगा, आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपके साथ हमेशा रहेंगे, आपके लिए हमेशा तत्पर रहेंगे, ध्यान रखें। लेकिन और एक महत्वपूर्ण सूचना आपके लिए जाते जाते जरूर बताऊंगा कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के, पहले हमारे यहाँ सेवेंथ क्लास से था, लेकिन अब छठवीं क्लास से, मतलब सिक्स क्लास को भी उसमें ऐड कर दिया गया है कि सिक्स क्लास छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक कि संपूर्ण हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के सभी विषयों के बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार हुए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्कृष्ट और उत्तम अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और E-Notes और ई बुक्स की जो इस प्रकार से आपको दिखेगा, उनकी संपूर्ण जानकारी आप जरूर ले लीजिएगा। ध्यान रखें, क्योंकि ये नोट्स आपके पास होंगे तो आप जब आपका परिणाम आएगा तब जरूर आप कहेंगे कि नहीं सर, आपका सुझाव, Magnet Brains का सुझाव हमारे लिए बहुत ही सार्थक हुआ है। ध्यान रखें, बहुत जल्द मिलेंगे अगली क्लास के साथ। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।